गुड मॉर्निंग बच्चों, glowofphysics में आप सबका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है E is equal to M C square का निगमन। ठीक है बच्चों, derivation of E is equal to M C square. प्यारे बच्चों, आज जो हमने आइंस्टीन के जो है जो द्रव्यमान ऊर्जा समीकरण है, द्रव्यमान ऊर्जा तुल्यता समीकरण है, वो किस प्रकार से जो है डेरिवेट होता है, किस प्रकार से जो है ये इक्वेशन आता है, हमें आज आपको ये समझाना है बच्चों। और बहुत ही महत्वपूर्ण DERIVATION है बच्चों, तो बच्चों आप इसमें ध्यान देंगे बच्चों। ठीक है बच्चों, आपको इसमें ध्यान देना है ये DERIVATION किस प्रकार से आता है बच्चों। तो सबसे पहले बच्चों ध्यान दीजिए, हम आपको बता रहे हैं, मान लीजिए, मान लीजिए हमारे पास कोई मास m है, एक मास है m, कोई वस्तु है m द्रव्यमान की कोई वस्तु है, m द्रव्यमान की कोई वस्तु है। इस पे हम एक फोर्स लगाते हैं, एक बल लगाते हैं, एक बल हमने इस पे लगाया बच्चों। ठीक है, तो जब हमने इस पे बल लगाया तो इसने भी वेलोसिटी एक्वायर्ड की। ठीक है, इसमें ये भी वेग से गतिमान हो गया। मान लीजिए बच्चों ये वस्तु ए पर थी और ए से जो है ये वस्तु बी पे चली गई है और थोड़ा सा विस्थापन इसमें हो गया है ds। ठीक है बच्चों, थोड़ा सा विस्थापन इसमें हो गया ds। तो बच्चों अब जो है इसका जो मोमेंटम है, इसका जो मोमेंटम है संवेग बराबर द्रव्यमान गुणा वेग। ठीक है बच्चों, और संवेग क्या है, एक सदिश राशि है, इसकी दिशा वही होगी जो गति की दिशा है बच्चों। ठीक है बच्चों, इसकी दिशा क्या होगी, गति की दिशा होगी। और हमें, हमें पता है कि न्यूटन के सेकंड लॉ से, न्यूटन के द्वितीय नियम से, न्यूटन के द्वितीय नियम से, न्यूटन के द्वितीय नियम से, ठीक है बच्चों, क्या होता है, जो फोर्स होता है, जो फोर्स होता है वो क्या होता है, संवेग परिवर्तन की दर, rate of change of momentum के बराबर होता है बच्चों। ये आपको आता है। तो सबसे पहले हम फोर्स निकाल देंगे बच्चों। तो फोर्स कितना हो जाएगा बच्चों, F is equal to कितना हो जाएगा, P की जगह पर कितना रख देंगे बच्चों, यहाँ पे एम भी लिख देंगे बच्चों। तो d by D T of M V. ठीक है बच्चों, अब जो है यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि मास और वेलोसिटी दोनों वेरिएबल हैं, कांस्टेंट यहाँ पर मास को कांस्टेंट नहीं मानेंगे बच्चों, क्योंकि जो है जब तक जो है आइंस्टीन साहब ने जो है सापेक्षता सिद्धांत नहीं दिया था बच्चों, तब तक मास को कांस्टेंट माना जाता था, लेकिन अब जो है मास को कांस्टेंट नहीं माना जाता है, वो जो है गति के साथ जो है बदलता रहता है बच्चों। तो ये दोनों क्या है, वेरिएबल होगी। अब जो है आपको फॉर्मूला लगाना है कि first function into second function. ठीक है बच्चों, कौन सा फॉर्मूला लगेगा बच्चों यहाँ पे, first function into second function, जो कि आपने कैलकुलस में पढ़ रखा है बच्चों। तो क्या हो जाएगा यदि हम थोड़ा सा इस फॉर्मूला को d by d x of first function into second function आपने पढ़ा है, तो बच्चों first function into second function क्या हो जाएगा बच्चों, first d by d x, first इस प्रकार से हो जाएगा बच्चों, first d by d x of second plus second d by d x of d by d x of first. ये formula d by d x of क्या हो जाएगा बच्चों, फर्स्ट हो जाएगा। ये फॉर्मूला आपने पढ़ा है बच्चों। ठीक है बच्चों, तो ये फॉर्मूला है, ये फॉर्मूला जो है बच्चों आपको इस पे अप्लाई करना है। तो बच्चों इस फॉर्मूले को यहाँ पर ये फर्स्ट फंक्शन है, ये सेकंड फंक्शन है, तो कितना हो जाएगा बच्चों, F is equal to first, first क्या हो जाएगा m d by d x of second, तो कितना हो जाएगा d v upon d t, ये हो जाएगा, प्लस सेकंड, सेकंड क्या है v, और d by d x of first, first क्या है बच्चों m है, तो d m upon d t ये है बच्चों, ये हो जाएगा फोर्स। अब देखो बच्चों यहाँ पर हमने जो ऊपर बताया है वस्तु का द्रव्यमान m है, उस पर कोई बल लगा रहे हैं, उसके द्वारा जो है वो A से B में डिस्प्लेस हो रहा है। ठीक है, एक छोटा सा जो डिस्प्लेसमेंट ds है, तो इसमें वर्क कितना होगा बच्चों, dw। तो इस वर्क को हम निकाल देंगे, तो वर्क कितना हो जाएगा dw, वर्क बराबर F इंटू कितना हो जाएगा बच्चों, ds हो जाएगा। ठीक है ना बच्चों, अब यहाँ F की वैल्यू हम रख देंगे यहाँ पे, यहाँ पे तो F की वैल्यू आप रख देंगे, तो कितना हो जाएगा बच्चों, कितना हो जाएगा बच्चों, ध्यान दीजिए, m d v upon d t plus v d m upon d t into d s. ठीक है बच्चों, अब आपको ds से अंदर क्या करना है, इसको मल्टीप्लाई करना है बच्चों। ठीक है, तो करो बच्चों, कितना हो जाएगा d W is equal to, इससे मल्टीप्लाई कर देंगे। ठीक है बच्चों, तो ये m, m d v को मैं वैसे ही रख दूंगा, m d v को वैसे रख दूंगा, और ये कितना हो जाए d s upon d t, D S upon D T, ठीक है बच्चों। और यहाँ पर भी डी एम को वैसे ही रहने दूंगा मैं, भी डी एम को वैसे रहने दिया, और ये कितना हो जाए D S upon D T, ठीक है बच्चों, D S upon D T. और बच्चों आप जानते हैं जो वेग बराबर क्या होता है, D S upon D T, ठीक है। जो वेलोसिटी होती है वो क्या होती है, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम होती है, ठीक है बच्चों। तो ये आपका वेलोसिटी, अब आप इसको यहाँ पे वेलोसिटी के टर्म्स में इसको रख दीजिए बच्चों, तो कितना हो जाएगा बच्चों, D W equal to M D V into, into कितना हो जाएगा बच्चों, M D V into V, ठीक है बच्चों। यहाँ कितना हो जाएगा, V D M, V D M into कितना हो जाएगा बच्चों, वी, ये देखिए वी के बराबर हो गया। अब कितना आ गया बच्चों, ये हमारे पास कितना आ गया है, ये कितना आ गया बच्चों, देखिए ध्यान दीजिए, ये कितना आ गया, D W is equal to, ये देखो M V D V, M V, M V D V, ठीक है बच्चों। और ये कितना आ गया बच्चों, वी स्क्वायर डी एम, ठीक है बच्चों। अब क्या होगा बच्चों, अब क्या होगा कि जो ये वर्क है, ठीक है, ये क्या करेगा, काइनेटिक एनर्जी स्टोर्ड हो जाए, काइनेटिक एनर्जी के रूप में स्टोर्ड हो जाएगा बच्चों। ये देखिए बच्चों, यहाँ पर क्या था बच्चों, ये क्या था बच्चों, ये मास एम था, आपने इस पे फोर्स लगाया, फोर्स लगाने से क्या इसको इसने क्या किया, भी वेलोसिटी को इसने एक्वायर्ड किया, इसमें भी वेलोसिटी आई बच्चों। तो जो वर्क किया आपने, आपने ए से बी तक उसको कितना डिस्प्लेस किया बच्चों, डी एस डिस्प्लेस किया, और वर्क कितना हो गया बच्चों, ये जो वर्क हुआ बच्चों इसमें देखिए, ये जो वर्क हुआ कितना वर्क हुआ, डी डब्ल्यू जो वर्क हुआ ये क्या हो जाएगा बच्चों, काइनेटिक एनर्जी के रूप में स्टोर हो जाएगा, ठीक है। ये इसको काइनेटिक एनर्जी दे देगा बच्चों, ठीक है। और काइनेटिक एनर्जी जब वर्क करेंगे तो यही तो काइनेटिक एनर्जी में चेंज करेगा, ठीक है। आपने जो है कार्य ऊर्जा प्रमेय पढ़ रखी है बच्चों। तो यहाँ पर क्या होगा बच्चों, जो ये डी डब्ल्यू है, ये जो वर्क कर रखा है, ये काइनेटिक एनर्जी के रूप में स्टोर हो जाएगा, संचित हो जाएगा। तो मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, डी के भी लिख सकता हूँ। डी के इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, M V D V plus V square D M. अब ये इक्वेशन नंबर टू आपको ध्यान देना है। तो बच्चों आप इसको कॉपी में लिख दो बच्चों, इसके नोट्स आपको बनाने हैं। अब जो है आइंस्टीन के सापेक्षता सिद्धांत से एक समीकरण हमारे पास आता है, आइंस्टीन के, आइंस्टीन के सापेक्षता सापेक्षता सिद्धांत से, ठीक है बच्चों, इसी से प्रूव किया सिद्धांत से। ठीक है बच्चों, हम जानते हैं कि जो द्रव्यमान होता है, जो गतिक द्रव्यमान होता है, m गतिक द्रव्यमान m बराबर m जीरो बटे under root one minus V square upon C square. ठीक है बच्चों, ये जानते हैं आप, यहाँ पर m गतिक द्रव्यमान है, m जीरो विराम द्रव्यमान है, v उस वस्तु का वेग है और c प्रकाश का वेग है। ठीक है बच्चों, अब बच्चों इसको हम ऐसा भी लिख सकते हैं, ये देखो m zero divided by under root C square minus C square minus C square minus V square upon C square. ठीक है, अपॉन कितना आ गया बच्चों, अपॉन सी स्क्वायर आ गया बच्चों। ठीक है बच्चों, अब ये पूरा टर्म कहाँ चला जाएगा, ये पूरा टर्म इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा बच्चों, तो कितना हो जाएगा m into under root m into under root m into under root C square minus V square upon C square is equal to M zero. ठीक है, अब स्क्वायरिंग बोथ साइड, अब हम क्या करेंगे, दोनों ओर का वर्ग कर देंगे बच्चों। ठीक है बच्चों, ध्यान देना है, क्या कर देंगे बच्चों, दोनों ओर का, दोनों ओर का वर्ग करने पर। ठीक है बच्चों, दोनों ओर का क्या कर देंगे, वर्ग कर, स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड। ठीक है, दोनों ओर का वर्ग करने पर, तो वर्ग करेंगे तो कितना हो जाएगा बच्चों, ये कितना हो जाएगा एम स्क्वायर और इसका अंडर रूट कैंसिल हो जाएगा। ठीक है बच्चों, तो C square minus V square upon C square equal to कितना हो जाएगा बच्चों, एम जीरो का स्क्वायर। ये देखिए बच्चों, अब क्या कर देंगे बच्चों, अब हम क्या कर देंगे, अब हम यहाँ पे बच्चों इसको मल्टीप्लाई कर देंगे अंदर और इसको यहाँ मल्टीप्लाई कर देंगे, तो कितना हो जाएगा M square C square minus M square V square और ये यहाँ मल्टीप्लाई हो जाएगा एम जीरो सी स्क्वायर। ठीक है बच्चों, ये इतना हो जाएगा बच्चों। अब बच्चों हमको इसको डिफ्रेंशिएट करना है बच्चों। ठीक है, अब हमको इसको क्या करना बच्चों, डिफ्रेंशिएट करना है, M M M M square C square minus M M square V square M zero C square को क्या करना बच्चों, हमें डिफ्रेंशिएट इसको करना है।
तो बच्चों हमारे पास कितना आया था बच्चों, हमारे पास कितना आ गया था बच्चों, हमारे पास आ गया था बच्चों, थोड़ा ध्यान देंगे, M square C square minus M square V square is equal to M zero square C square. ठीक है बच्चों, अब हम इसको डिफ्रेंशिएट कर लेंगे बच्चों। ठीक है, डिफ्रेंशिएटिंग, डिफ्रेंशिएटिंग। ठीक है बच्चों, अब इसको हम क्या कर लेंगे, डिफ्रेंशिएट कर लेंगे। ठीक है बच्चों, अब यहाँ पर देखिए इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे, देखो बच्चों ये सी तो कांस्टेंट है और यहाँ पर m और v दोनों क्या है, वेरिएबल हैं बच्चों, थोड़ा आपको इसमें ध्यान देना पड़ेगा। तो ये सी स्क्वायर कांस्टेंट है तो ये बाहर आ जाएगा बच्चों, ये देखिए, और यहाँ पर m स्क्वायर का जो डिफ्रेंशिएशन होगा बच्चों वो हो जाएगा टू एम। ठीक है बच्चों, अब माइनस जो है आपको ध्यान देना है, ये first function into second function. ठीक है, फर्स्ट ये हो जाएगा first d by d x of second, तो we square का, we square का जो है डिफ्रेंशिएशन कितना हो जाएगा, two v, two v d v. ठीक है, फर्स्ट डी, फर्स्ट डी बाई इस फर्स्ट होगा, दूसरे का डिफ्रेंशिएशन प्लस सेकंड, सेकंड क्या है वी स्क्वायर। ठीक है, और उसके बाद फर्स्ट का डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा तो कितना हो जाएगा बच्चों, टू एम डी एम। ठीक है बच्चों, और बच्चों ये कांस्टेंट है, ये क्या है, कांस्टेंट है, इसका डिफ्रेंशिएशन कितना हो जाएगा बच्चों, जीरो हो जाएगा। ठीक है बच्चों, इतना ही आ गया, यहाँ पर आ गया बच्चों, यहाँ पर सी स्क्वायर कांस्टेंट तो बाहर आ जाएगा, एम स्क्वायर का, एम स्क्वायर का कितना हो गया बच्चों डिफ्रेंशिएशन टू एम। यहाँ पर M square V square first, first function into second function का क्या होता है, फॉर्मूला क्या होता है, first d by d x second plus second d by d x of first. ठीक है बच्चों, तो यहाँ पर जो है इतना आ गया। तो बच्चों हमारे पास कितना आ गया, अब यहाँ पर देखो बच्चों हमारे पास आ गया सी स्क्वायर टू एम माइनस ये कितना हो जाएगा बच्चों, two v, two v M square d v minus two m v square d m is equal to zero. इतना हमारे पास ये आ गया है बच्चों। अब जो है बच्चों इसमें टू एम, टू एम जो है हम क्या कर देंगे, इसमें कॉमन ले लेंगे। कॉमन कितने ले लेंगे, टू एम, यहाँ भी टू एम और यहाँ भी टू एम। टू एम को हमने क्या ले लिया, कॉमन ले लिया बच्चों। तो कितना बच गया बच्चों, टू एम को कॉमन ले लिया हमने। तो जब हम इसमें यहाँ पर टू एम कॉमन ले लेंगे तो हमारे पास कितना बचा, बच जाएगा बच्चों, यहाँ पर जो है बच्चों, हाँ तो यहाँ पर बच्चों, यहाँ पर जो है हमने जो है यहाँ पर डिफ्रेंशिएट जब किया है बच्चों, ये ठीक है बच्चों, तो ये ये कितना हो गया, यहाँ पर टू एम हमने कॉमन ले लिया है, ठीक है बच्चों। यहाँ पर देखिए कहाँ पर लिया बच्चों, ये ये सी स्क्वायर कितना है, टू एम है बच्चों। हाँ बच्चों, यहाँ पर जो है ये सी स्क्वायर टू एम के साथ डी एम भी आना था बच्चों, सॉरी बच्चों, यहाँ पर कितना आएगा, डी एम भी आएगा, ठीक है, और माइनस माइनस ये आ जाएगा बच्चों, ठीक है। यहाँ पर सी स्क्वायर कितना हो गया, D M, C square D M minus, ठीक है बच्चों, सॉरी बच्चों वो मिस हो गया बच्चों। तो यहाँ पर हम क्या लेंगे, टू एम को कॉमन ले लेंगे बच्चों, तो कितना बच जाएगा बच्चों, सी स्क्वायर डी एम, ठीक है, C square D M minus कितना, यहाँ पर टू एम कॉमन ले लिया तो भी एम डी एम या M M V D V, ठीक है बच्चों, ये ले सकते हैं बच्चों। ये देखिए यहाँ पर टू और एम हमने ले लिया, यहाँ एक एम बच गया तो M V D V minus यहाँ कितना ले लिया, टू टू एम ले लिया तो we square कितना हो जाएगा बच्चों, वी स्क्वायर डी एम, ठीक है बच्चों, इक्वल टू कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा बच्चों, ठीक है बच्चों। इतना हमारे पास ये इक्वेशन आ गया। अब हमारे पास इक्वेशन कितनी आ गई बच्चों, ये तो वहां जाके जीरो हो जाएगा, तो हमारे पास इक्वेशन आएगी C square D M minus M V D V minus V square D M equal to equal to कितना आ गया बच्चों, यहाँ कितना आ गया है, जीरो आ गया है बच्चों, ठीक है। अब इसको हम उधर ले जाएंगे बच्चों, तो कितना हो जाएगा, C square D M is equal to M V D V plus V square D M, ठीक है बच्चों। और ये इक्वेशन नंबर, इक्वेशन नंबर जो है हमने इसको थ्री लिख दिया बच्चों। अब बच्चों मैंने इससे पहले इक्वेशन टू भी निकाली है बच्चों, ठीक है बच्चों, इक्वेशन टू निकाली है। तो बच्चों इक्वेशन टू मैंने क्या निकाली है आप उसको देखेंगे बच्चों। हमने इक्वेशन नंबर टू निकाला था, देखिए बच्चों पहले आपने लिख दिया होगा D K is equal to M V D V M V D V plus V square D M, ठीक है बच्चों। ये इक्वेशन नंबर टू मैंने पहले ही निकाली है बच्चों, आपने लिखा होगा, ठीक है। मैं इसमें दूसरे पेज में चला गया हूं बच्चों, तो ये आपने निकाला है बच्चों। अब जो है इक्वेशन टू और थ्री से, from equation two and three, from equation from equation two and three, ठीक है बच्चों, ये देखो बच्चों, इनके दाएँ दाएँ पक्ष क्या हैं, बराबर हैं। दिखाई दे रहा है बच्चों, सबको दिखाई दे रहा है। ये देखो बच्चों, यहाँ सी स्क्वायर डी एम का दायां पक्ष क्या है, M V D V plus V square D M. D K का दायां पक्ष क्या है बच्चों, M V D V V square D M. तो बाएँ बाएँ पक्ष क्या होंगे, इसके बराबर होंगे बच्चों। तो बायां पक्ष जब बराबर होगा तो डी के किसके बराबर आ गया बच्चों, डी के किसके बराबर आ गया, ये जो डी के है, काइनेटिक एनर्जी में जो चेंज है वो सी स्क्वायर डी एम के बराबर आ गया बच्चों। ठीक है बच्चों, अब देखिए आपको यहाँ पे एक चीज का ध्यान देना है बच्चों। अब जो है हम इसको इंटीग्रेट कर लेंगे बच्चों। ठीक है, पहले जो है जब वस्तु क्या थी, जब वस्तु, अब आपको यहाँ पे ध्यान देना है बच्चों, जब वस्तु रेस्ट में थी, यहाँ पर वस्तु क्या थी बच्चों, विराम में थी। किस में थी, विराम, ठीक है, रेस्ट में थी। ठीक है, जब वस्तु रेस्ट में थी, ठीक है बच्चों, इसका द्रव्यमान एम जीरो था। ठीक है, कितना था, एम जीरो था। और अब हमने इसको भी वेलोसिटी दे दी, ठीक है, तो भी वेलोसिटी देने के बाद इसका द्रव्यमान एम हो गया, ये विराम द्रव्यमान और ये गतिक द्रव्यमान। तो अब इसकी, इसको क्या मिल गई बच्चों, इसको क्या मिल गई, काइनेटिक एनर्जी मिल गई। तो यहाँ पर काइनेटिक एनर्जी कितनी थी, जीरो। जीरो से काइनेटिक एनर्जी कितनी होगी, कितनी होगी, के। और द्रव्यमान एम जीरो से कितना हो गया बच्चों, एम हो गया। ठीक है बच्चों, ठीक है। अब हम इसका क्या करेंगे, इसका समाकलन करेंगे। क्या करेंगे, इंटीग्रेटिंग, इंटीग्रेटिंग बोथ साइड। ठीक है बच्चों, हम दोनों ओर का समाकलन यहां पर कर देंगे। समाकलन करने पर, समाकलन करने पर, ठीक है बच्चों, इक्वेशन नंबर जो चार है इसका हम समाकलन कर देंगे बच्चों। और उसकी लिमिट मैंने आपको बता दी कि मास कहाँ से कहाँ, एम जीरो से एम, ठीक है, और काइनेटिक एनर्जी जीरो से के हो रही है। तो बच्चों बताइए यहाँ काइनेटिक एनर्जी कितनी है, zero to K, zero to K D K is equal to, ये सी स्क्वायर तो बच्चों कांस्टेंट है, ये इंटीग्रेशन से बाहर आ जाएगा, और मास कितना बच्चों, एम जीरो से एम, ठीक है, डी एम। और बच्चों इसको आप अच्छी तरह से जानते हैं, पहले अपर लिमिट रखते हैं फिर लोअर लिमिट को इसमें रखा जाता है बच्चों। तो अपर लिमिट कितनी है बच्चों, के, ये देखो बच्चों, के माइनस के माइनस जीरो equal to C square into, पहले आप क्या रखेंगे, एम रखेंगे, M minus M zero equal to C square M minus C square M zero. ठीक है बच्चों, अब देखो बच्चों आपको इसमें ध्यान देना है। तो हमारे पास इक्वेशन कितना आएगा बच्चों, kinetic energy is equal to M C square, M C square, M C square minus M zero C square. ठीक है बच्चों, ये इक्वेशन नंबर फाइव बना दो, जितने इक्वेशन आप बना सकते हैं बच्चों। अब देखो बच्चों, जो टोटल एनर्जी होगी, जो टोटल एनर्जी होगी किसी भी वस्तु में, जो टोटल एनर्जी होगी, ये कोई वस्तु है, ये कोई ऑब्जेक्ट है, इसकी जो टोटल एनर्जी होगी, इसकी जो टोटल एनर्जी होगी वो दो कारण से होगी बच्चों। एक रेस्ट के कारण होगी, एक इसका मास कितना बच्चों, इसके दो मास हो जाएंगे बच्चों। रेस्ट में इसका मास कितना है, एम जीरो, और जब जो है ये वी वेलोसिटी से जा रहा है तब इसका द्रव्यमान एम है, ये वेरी कर रहा है बच्चों। ठीक है, तो दो प्रकार की एनर्जी इसमें होगी, एक तो मास जो वेरिएबल मास है उसके कारण एनर्जी, उसके कारण जो है आपको वेरिएबल मास के कारण जो है आपको काइनेटिक एनर्जी मिल रही है। और दूसरा यहाँ पर कि ये देखो बच्चों, एक तो काइनेटिक एनर्जी हमने निकाल दी बच्चों, ये देखो काइनेटिक एनर्जी निकाल दी, और दूसरी रेस्ट MASS ENERGY, रेस्ट के कारण rest mass, rest mass energy. तो रेस्ट MASS ENERGY कितनी हो जाएगी बच्चों, रेस्ट MASS ENERGY, ठीक है, विराम द्रव्यमान ऊर्जा। यहां पर हम आपको बताते हैं, देखिए बच्चों, विराम, विराम द्रव्यमान ऊर्जा, बताओ बच्चों कितना हो जाएगा, कितना हो जाएगा, वो कितना हो जाएगा, M zero C square, M zero C square, क्योंकि यहाँ पर रेस्ट की ऊर्जा कितनी हो जाएगी, देखिए एम जीरो सी स्क्वायर। ठीक है बच्चों, तो दो प्रकार की ऊर्जा उसमें होगी। तो टोटल एनर्जी, अब टोटल एनर्जी जो होगी उसकी, ठीक है बच्चों, टोटल एनर्जी जो हम निकालेंगे बच्चों, तो यहां पर हम निकालेंगे अब टोटल एनर्जी, टोटल एनर्जी कुल ऊर्जा, टोटल एनर्जी बराबर क्या हो जाएगी, काइनेटिक एनर्जी, काइनेटिक Kinetic energy plus rest mass energy, ठीक है बच्चों, क्या हो जाएगी, kinetic energy plus rest mass energy, ठीक है बच्चों। टोटल एनर्जी कितनी हो जाएगी, kinetic energy plus rest mass energy बच्चों। तो total energy E is equal to kinetic energy कितनी आई बच्चों, ये दिखाई दे रहा है बच्चों, ये देखिए काइनेटिक एनर्जी कितनी आएगी, M C square minus M zero C square, ठीक है, प्लस रेस्ट मास एनर्जी कितनी आई बच्चों, M zero, M zero C square. तो M zero C square, M zero C square cancel हो गए बच्चों, ठीक है बच्चों। तो अब हमारे पास जो कुल ऊर्जा आ गई है बच्चों वो आ गई एम सी स्क्वायर, और हमने इसको डेरिवेट कर दिया है, जो द्रव्यमान ऊर्जा समीकरण है उसको डेरिवेट हमने कर दिया है। तो बच्चों बहुत बहुत धन्यवाद, आप हमारे channel पर बने हुए हैं और हमारी वीडियोस को जो है आप लाइक कर रहे हैं बच्चों, और पूरा प्रयास किया जा रहा है बच्चों कि आपको सरल से सरल तरीके से बताई जाए। यदि बच्चों आपको हमारी वीडियोस जो है अच्छी लगती हैं तो कृपया जो है हमारे channel को subscribe कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।